नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे channel mother daughter cooking show में। nimbu pani तो आपने कई बार पिया होगा। आज मैं जिस तरह से बनाने वाली हूँ उसे आप कई महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ मैंने एक किलो के करीब नींबू ले लिए हैं रस वाले। अब इसे मैं कट करके इसका रस अलग कर लूँगी। इसे मैंने धोकर और पोंछ कर रखा हुआ था। अब मैं इसके बीज अलग कर लूँगी और रस अलग कर लूँगी। तो यहाँ मैंने नींबू का रस अलग कर लिया है और ये छिलके भी अलग कर लिए हैं। तो यहाँ मैंने एक गिलास ले लिया है, उसमें नींबू का रस छान कर अलग रख दूँगी, जिससे इसके बीज पूरी तरह से अलग हो जाएंगे। तो यहाँ मैंने एक बर्तन ले लिया है, तो एक गिलास हमारा नींबू का रस है, तो यहाँ तीन गिलास शक्कर ले लूँगी। अब इसमें मैं एक कप पानी ऐड कर रही हूँ। शक्कर सिर्फ मेल्ट हो जाए और पक जाए, वह इतना पानी हमने इसमें ऐड किया है। अब यहाँ मैंने नींबू के छिलके एक जार में भरकर रख दिए हैं, उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक ऐड कर दिया है। इसकी रेसिपी अगले वीडियो में हम शेयर करेंगे। इसे मैं ढककर रख दूँगी और चाशनी चेक कर लूँगी। तो यहाँ हमारी चाशनी चिपचिपी हो चुकी है, ये तैयार हो चुकी है चाशनी। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे और ये ठंडी हो चुकी है। अब इसमें हम नींबू का रस ऐड कर देंगे और फिर इसे हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे, तब तक मसाले तैयार कर लेंगे। अब यहाँ मैं Shikanji का मसाला तैयार कर रही हूँ। तो मैं यहाँ दो तरह से बनाऊँगी, उपास का और बगैर उपास का। तो चलिए ये मसाले हम रोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने अजवाइन दो चम्मच, एक दो चम्मच जीरा, दो चम्मच मैंने सौंफ ले ली है। अब इसे हम दो मिनट के लिए भून लेंगे तवे के ऊपर। पकने के बाद इसे हम नीचे उतार लेंगे और ठंडा होने देंगे। अब ठंडा होने के बाद में इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ मैंने चार पांच इसमें काली मिर्च ऐड की है, दो तीन इलायची ऐड की है और यहाँ मैंने सेंधा नमक ऐड कर लिया है। अब यहाँ मैं दो चम्मच जीरा कच्चा वाला और इसे ऐड करके ग्राइंड कर लूँगी। इससे इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये हमारा मसाला ग्राइंड हो चुका है। अब हम दो प्लेट में इसको निकाल लेंगे। अभी ये अलग-अलग इसलिए निकाल रहे हैं ताकि एक प्लेट में हम काला नमक मिला सकें, जिसे हम बिना व्रत के ले सकें। तो ये हमने काला नमक इसमें मिला लिया है। अब इसे हम अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने इसमें काला नमक मिलाकर अच्छे से मिला लिया है। अब ये दोनों तरह के मसाले हमने तैयार कर लिए हैं। अब अब हमने फ्रिज में स्टोर करने के लिए कांच की बाटल ले ली है। अब इसमें मैंने जो नींबू की Shikanji बनाई थी उसको इसमें भर दिया है। अब इसमें मैं ये सेंधा नमक वाला मसाला इसमें डाल दूँगी एक बॉटल में, और एक बाटल में मैं अब यहाँ मैं काला नमक वाला मसाला इसमें डाल दूँगी। अगर आपको मसाला पहले ऐड नहीं करना है तो आप सर्विंग करते समय इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये नींबू की Shikanji तैयार है। आप जब भी बाहर से आते हैं nimbu pani बनाना झंझट लगता है, तो एक गिलास पानी लें। अब इसमें एक चम्मच जो Shikanji बनाई है इसमें ऐड कर दें। आप चाहें तो मसाला भी ऊपर से ऐड कर सकते हैं और पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। तो ये Shikanji nimbu pani तैयार है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you, bye bye.